नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका digitalsaarthi के फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर। आज हम आ रखे हैं himachalpradesh तहसील चौपाल में पड़ता है चूड़धार मंदिर। अपने आप में जो है काफ़ी पुराना मंदिर है और बहुत सारे श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं। आजकल कोविड के उसमें आ नहीं पा रहे हैं, कहीं ना कहीं जो है रोक लगाई गई है कि यहाँ पे रुकेंगे नहीं, आते हैं और चले जाते हैं। मंदिर जो है एक दिन पहले खुल गया है, तो मैं आ, आपको दिखाता हूँ किस हाइट पर है ये। ये देख सकते हैं आप, श्रद्धालु हैं नीचे, लेकिन कुछ लोग वापस भी जा रखे हैं। रुकने की कोई आजकल व्यवस्था नहीं है सरकार द्वारा। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत जगह है, बहुत ही खूबसूरत। ये इधर सराय हैं जहाँ लोग रुकते हैं रात को, लेकिन आजकल नहीं रुक रुका जा रहा है। और ये नीचे होटल हैं, छोटी मोटी दुकानें हैं, लेकिन ये टेम्परेरी व्यवस्था है, परमानेंट व्यवस्था नहीं है यहाँ पे। देख सकते हैं पीछे सराय हैं। इसके बाद हम जो है आपको सीधी मुलाकात करवाते हैं जो पुजारी हैं यहाँ पे, सतपाल जी हैं और बालक राम जी हैं, उनसे आपसे रूबरू करवाते हैं और जानते हैं यहाँ का इतिहास क्या है, क्या यहाँ की व्यवस्था है, क्या सरकारी व्यवस्था प्रणाली है, क्या जो है पौराणिक व्यवस्था प्रणाली थी। तो हमसे जुड़ेंगे सतपाल जी और बालक राम जी। दोस्तों आज हम जो है हम आ रखे हैं himachalpradesh और आप देख रहे होंगे मेरे पीछे ये चूड़धार का मंदिर है और हमारे साथ जो बैठे हैं बालक राम पुजारी जी हैं। बालक राम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में। और हमारे पास सत्यपाल पुजारी जी हैं। ये दोनों जो है सराह हम्बल से है, हम्बल एक परगना है, सराह से हैं। पंडित जी, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद जी आपका।
हैं स्पेशल जो है यहाँ का जो इतिहास वगैरह है उसको कवर करने हम लोग आ रखे हैं यहाँ पे, ताकि आ, लोग भी जान पाएँ कि भाई वहाँ का क्या इतिहास है और किस तरीके से यहाँ पे जो मंदिर है इसकी कार्यकारिणी क्या है, किस तरीके से आप लोग यहाँ पे काम करते हैं। सत्य प्रकाश सत्यपाल जी आपके पास आऊँगा, थोड़ा चूड़धार के बारे में बताइए, नाम अगर चूड़धार पड़ा है तो।
जी। जी, यहाँ जो चूड़धार स्थान पड़ा है, यहाँ पे पहले जब पुराना समय था तो यहाँ चूड़िया दानव जी रहते थे। जब यहाँ शिरगुल महाराज आए तो यहाँ से चूड़िया दानव को यहाँ से भगाया गया था। फिर यहाँ पे जो जब शिरगुल महाराज जी आए तो उन्होंने यहाँ पे भक्ति की। भक्ति की तो वो इंद्र महाराज जी के पास गए। इंद्र महाराज ने उन, उनसे शक्ति मांगी कि यहाँ से जो ये चूड़िया दानव कैसे भागेगा। फिर उन्होंने बोला कि मैं कोई ऐसा प्रबंध करूँगा जो ये भाग जाएंगे यहाँ से। तो शिरगुल महाराज ने बिजली लगाई थी और यहाँ पे वो चूरू एक इनके जो वीर है वो चूरू महाराज जी, उनको वो फेंक रहे थे, वो जो जो चुड़िया दानव था उनको फेंक रहे थे।
जी।
तो उन्होंने बताया कि, कि क्या बोलते इसको जो ये क्या बोलते इसको फेंकना है, तो उन्होंने बोला कि मैं अपने वीर को तो नहीं फेंकने दूंगा।
हम्म। जी।
फिर इंद्र महाराज से कुछ ओले और वो जो बिजली लगाई थी ना, तो इन्होंने इसको यहाँ पे स्थगित कर दिया था और यहाँ से भगा लिया था।
जी जी बिल्कुल। हम्म। जी। जी बिल्कुल। बालक राम जी आपके पास आऊँगा, थोड़ा आप और इतिहास के बारे में थोड़ा बता पाए, क्योंकि आपके समय में और जो है सत्यपाल जी के समय में थोड़ा फ़र्क है और आपने कुछ चीज़ वो भी देखी है जो आपका अनुभव है, थोड़ा बताइए क्या इतिहास रहा है?
ये है जनाब सोलह सौ ईस्वी पहले की बात है।
जी।
हमारा सुना सुनाया है कि भैया महाराज जी वो जुड़िया जाना दानव जो ठहरते थे इस तपस्या भी वो भी तो, तो राक्षस थे।
हम्म।
तो एक दिन ऐसा इतिहास हुआ कि श्री गुरु महाराज सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में वो किसी राज बुकड़ू महाराज के घर में जो उन्होंने जन्म ले लिया। जन्म लेने से जो है तपस्या भी की। तो कुछ सिद्ध पुरुष थे। सिद्ध पुरुष आने पर कुछ दिनों में ऐसा हो गया कि वो उन्होंने सोचा पर्वत की ओर जाता हूँ कहीं, तो पर्वत की ओर निकल गए चूड़धार। तो महाराज उनको तंग करते रहते थे, चूड़िया दानव भैया ऐसे कि भगाने की चक्कर में थे। एक दिन ऐसा हुआ कि समय के अनुसार शक्ति भी थी, कुछ भक्ति भी थी उनकी, तो उन्होंने जो है इंद्र राजा से कोई सहायता मांगी थी, जैसे कि सत्यपाल ने कहा कि भाई बिजली आती शुरू का हुआ, तो उससे चूड़िया दानव को भगाया गया। और फिर उसके बाद उन्होंने यहाँ अपनी तपस्या शुरू कर दी। फिर उनको तंग भी नहीं करता था कोई। फिर उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने जब तपस्या करते कोई सालें बीत गई या हज़ार सौ सालें हो गई, तो उन्होंने सोचा कि अब तो एक दिन त्याग तो होना ही है और समाधि लेनी है। तो उन्होंने सोचा भाई इस जो ये लिंग है मानसरोवर का पानी ला करके या मंदिर का लिंग जो अंदर है ना जी, ये स्वयं भू है।
हम्म।
उन्होंने तपस्या इसे वो सब कुछ तैयार किया, मानसरोवर जा करके वो कहना पानी लाया वहाँ से।
अच्छा अच्छा।
हाँ जी, जब वहाँ लाया
यहाँ पे जो लिंग की आपने बात करी है वो कहाँ पर है, कहाँ पर है लिंग का जो मतलब मंदिर के अंदर जो लिंग है?
मंदिर के अंदर जी, अंदर
जी जी।
जी राजू जी, हाँ क्या बोलते जो ये लिंग है ना यहाँ पे, ये स्वयंभू लिंग है और ये जो अंदर गर्भगृह है वो उसके अंदर है।
गर्भगृह बनी है मंदिर के अंदर।
वो आपने जब आप अभी आए अंदर आए, आप आए थे, आपने दर्शन किए उस लिंग के।
ये पानी जो है यहाँ सामने,
जी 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 जी।
और ये सोलह सौ ईस्वी पर बहुत पुराना मंदिर है जी।
हम्म।
और यहाँ पे जो इनका जन्म जो इनका जन्म स्थान है वो शाया है।
पानी के बारे में भी ऐसा है।
हम्म।
इनके तीन भाई, ये तीन भाई है और ये तीन भाई एक यहाँ पे रहती है और बिजन महाराज जी सराह में रहते हैं। इनके जो तीसरे भाई छंदेश्वर महाराज जी है वो शाया में रहते हैं।
हम्म।
वो चूड़धार तीसरी साल आते हैं यहाँ पे और यहाँ पे उनका दिन का स्नान होता है, वो रात को वापस अपने स्थान चले जाते हैं।
जी, जैसे आपने बताया कि ये तीन भाई थे, तो सर, चूड़धार मंदिर और जो सराहाया जो मंदिर है, इसका थोड़ा संबंध थोड़ा और बता सकते हैं, कुछ विश्लेषण बता सकते हैं इसमें कि वो मंदिर नीचे क्यों है, ये मंदिर यहाँ पे है।
जी।
और आ, जी।
ये जो यहाँ यहाँ तो शिरगुल महाराज तपस्या करने आए थे।
जी बिल्कुल।
यहाँ पे ये क्या बोलते जैसे तपस्या की इन्होंने चुड़िया दानव को भगाया, फिर यहाँ का नाम यहाँ का नाम चूड़ेश्वर शिरगुल महाराज के नाम से जाना जाता है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
और जो बिजट महाराज की है इसके बारे में क्या बोलते हमारे जो भंडारी जी है आपको वो पूरा ही बताएंगे, पूरा बताएंगे इसके बारे में।
बता सकते हैं। जी जी। प्रदीप जी जो हैं, अच्छा, हाँ।
हाँ जी, हमारे भंडारी जी प्रदीप जी वो आपको सारा कुछ बताएंगे और वहाँ पे पुजारी भी है वो भी बताएंगे आपको उसके बारे में।
जी जी जी।
और वहाँ का भी यही है कि वहाँ पे जब बिजट महाराज जी आए और इनके साथ हमारे दो तीन लोग और भी चलते हैं, जैसे हमारे देवा चलता है और ठुंडू चलता है और इसकी ये कारधारी है।
जी जी।
पूजा तुम्हारी है नीचे ऊपर
जी।
और वहाँ पे पूजा हम ही करते हैं, वो बिजट महाराज जी के भी और शिरगुल महाराज जी के भी।
सतपाल जी एक चीज़ और पूछना चाहूँगा यहाँ पे कि जैसे और जगह जो है शिलगुर की पालकी जाती है, महाराज जाते हैं, जैसे चांदपुर धार की मैं बात करूँ या और जगह की बात करूँ, क्या यहाँ पे भी कुछ ऐसी व्यवस्था है?
जी। जी। जी जी। जी। जी जी यहाँ पे वो व्यवस्था तो नहीं है। जो बिजट महाराज जी के यहाँ है वो यहाँ की एक जो बिजट महाराज के यहाँ एक छड़ी है शिरगुल महाराज की, वो जैसे जाती है ना क्या बोलते आपके सिरमौर आती है, आपके जौनसार आती है, वो यहाँ यहाँ तो नहीं है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे सिर्फ स्वयंभू शिवलिंग है, जो यहाँ जो भी आते हैं यहाँ पे दर्शन के लिए स्वयंभू शिवलिंग के लिए आते हैं।
जी जी, वो मतलब खुद ही साक्षात
जी। और जो बिजट महाराज की है जो वहाँ तो पालगी भी है और शिरगुल महाराज की पालगी भी है वहाँ पे, और क्या बोलते हैं वहाँ पे छड़िया वगैरह भी जी।
छड़ियाँ वगैरह भी है। यहाँ पे आ, मैं आ, जो पानी है पीछे मंदिर में जब जो है अंदर दरवाजे के अंदर एंटर होते हैं, इसके बगल में ही जो है मैं दिखा सकता हूँ दोस्तों आपको, यहाँ पे है पीछे आ, इसका कुछ थोड़ा इसे अबावड़ी बोलते हैं, इसका क्या इतिहास है?
जी। जी। जी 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 जी। जी जी जी। जी साम पीछे जी ये ये जो ये बावड़ी है ये बहुत पुरानी है। जिस टाइम शिरगुल महाराज जी आए थे यहाँ से एक मानसरोवर से एक गाड़ू लाया था और जो यहाँ पे रखा हुआ था।
ऐसा पहले कुछ नहीं था।
आज यहाँ पे चाहे कितने ही हज़ारों श्रद्धालु आए, ये पानी फिर भी कम नहीं होता। ये सिर्फ पूजा के लिए है। और जैसे आपके देवी देवता आते हैं, जौनसार से आते हैं या सिरमौर से आते हैं या हामल से आते हैं या चेता परगना है या पुलवाल चांजू लोग जितने भी यहाँ पे हमारे स्नान के लिए देवी देवता आते हैं तो उनके लिए वो सबसे महत्व, जैसे हरिद्वार गए या केदार बद्रीनाथ गए तो सबसे पहले यहाँ आएंगे और यहाँ से स्नान करके वापस चले जाएंगे अपने अपने स्थान पे।
हम्म। स्नान के लिए। हम्म। अपने अपने स्थान पे।
जी।
बालक राम जी आपके पास आऊँगा मैं। जो पूजा की जो व्यवस्था है, जो पंडित लोग हैं, कौन पंडित लोग यहाँ की पूजा करते हैं और कितनी पुरानी व्यवस्था है ये?
ऐसा है जी, जो शुणकटा बंधु है हम इनसे काफ़ी पहले जुड़े हुए हैं महाराज से, तो इसलिए ऐसा है कि जब श्री गुरु महाराज जी यहाँ उन्होंने तपस्या की, तपस्या होने के बाद उन्होंने जो है सोचा भाई अब लिंग को तो पूजा करूँगा वो कराऊंगा सो, फिर वो हमारे गुरु नाम किस ही हम्बल में ही बसते हम, वहाँ आ गए वो, उन्होंने बोला भाई ऐसे ऐसे मुझे पूजा का के लिए जो है एक आदमी को भेजो।
जी। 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 हम्म।
फिर वो महाराज बुजुर्ग यहाँ आ गया, फिर उसको पास धनारा समाया उन्होंने भाई मेरे लिंग को पूजना।
और तो उसने पूछा भाई अब खाऊंगा क्या यहाँ इस पर्वत में रह के?
हम्म बिल्कुल।
उसने बोला जो कमाई आएंगी वो तेरे लिए सारी है, तेरे को ना दोष होगा उसका ना कोई फर्क पड़ेगा, वरना फिर उसके बाद पूजा चली रही।
जी।
आज तक भी हम शुणकटा बंधु, हाँ शुणकटा बंधु ही करते।
शुणकुटे की, शुणकुटा पुजारी की अगर मैं बात करूंगा, जो शुणकुटा लोग हैं उनके इतिहास के बारे में थोड़ा बता पाएंगे कि और जो पंडित हैं वो क्या हैं, मतलब शुणकुटा अलग क्यों है, मतलब थोड़ा।
एक खानदान पर है जी, ये तो खानदान के अनुसार है।
जी कैसे कैसे थोड़ा।
जैसे हम शुणकटा बंधु है जी, तो ये बड़ा लंबा इतिहास, हम कश्मीरी पंडित है, कश्मीरी पंडित ब्राह्मण है जी।
जी। कश्मीरी पंडित है, पहली बार सुना मैंने भी। जी।
तो हम जो है कश्मीर से आए थे, हमारा बुजुर्ग वो निकला जी कहाँ गढ़वाल, हाँ वहाँ निकला जी, वहाँ से आकर के वो फिर उधर उधर वहाँ हम्बल पे आ गया।
जी। अच्छा।
रहने बसने के लिए लोग बहुत पहले भागते थे और कुछ भी पड़ता ताप पड़ता था, इस तरह की बीमारियाँ पैदा होती थी, तो एक जगह में से निकल गए दूसरी जगह में रह गए, तो इसलिए वो जो है गुरु वहाँ पहुँच गए जी हम्बल परगना में सराम है जी।
हम्म। जी।
फिर वहाँ से वो श्री गुरु महाराज जी ने उनको जुड़ गए हमारे साथ कि ऐसा ऐसा है पूजा करेगा तो वहाँ चलेगा।
तो जैसे और शुणकुटे पुजारी हैं, जैसे मैं बात करूंगा और जगह की, जैसे आपसे सतपाल जी बात हुई थी, क्या मतलब वो आपके साथ क्या आपकी बिरादरी के हैं या कुछ जो है?
जी। जी, जैसे हमल हमल में जो भी हम शुणकटा रहते हैं, हम यहाँ की पूजा कर सकते हैं।
नहीं वरना हमारी
और अदर पर्सन जैसे यहाँ से सिरमौर गए हैं लोग, और वहाँ के लिए जैसे यहाँ से जहाँ जहाँ श्रीगुल महाराज जी गए हैं वहाँ वहाँ हम लोग गए हैं।
हम्म।
वहाँ पे जैसे हम लोग हैं और देवा है, ठुंडू है, जहाँ जहाँ श्रीगुल महाराज जी गए हैं वहाँ वहाँ हम लोग गए हैं। और वहाँ पे जहाँ जहाँ भी मंदिर श्रीगुल महाराज के है या बिजट महाराज जी के है, वहाँ पे सिर्फ पुजारी श्री शुणकटा ही बंधु कर सकता है और इससे अलावा कोई नहीं है। जैसे दूसरे पंडित भी आते हैं, जैसे खदराई आता है या कुछ कोई और पंडित भी आते हैं, वो कोई पूजा नहीं कर सकते श्री गुरु महाराज की।
हम्म।
ऐसे तो जैसे आपके ज़माने के हिसाब से तो चला हुआ है, क्योंकि जहाँ पे श्रीगुल महाराज और बिजट महाराज जी है वहाँ पे शुणकटा ही पूजा करता है।
ज़माने के साथ तो चला हुआ है पर वरना नहीं तो
इसमें ठुंडू का भी नाम आता है।
जी, ठुंडू जो जैसे हाँ यहाँ पे जैसे सात महीने मंदिर जो खुलता है चूड़धार में, यहाँ पे जो
हम्म।
एक दिन का जो देवठन
बैसाख की साजी होती है और उस टाइम जब यहाँ पे वो खुलती है, पौड़ पौड़ खुलती है, तो यहाँ से एक डिमो नामक स्थान गांव पड़ता है, वहाँ से ठुंडू आते हैं।
एकादशी के अनुसार
सबसे पहले एक पुजारी आएगा उनके साथ, फिर मंदिर खुलेगा, उस दिन से यहाँ पे पूजा शुरू हो जाती है जी। और फिर ये तीस नवंबर को एकादशी आती है और उस टाइम मंदिर बिल्कुल बंद हो जाता है। बिजट महाराज जी स्नान के लिए आते हैं, शाम को आते हैं और देवा भी आएगा, ठुंडू भी आएगा, शुणकटा भी आएगा, हमल परगने के लोग भी आएंगे, चेता परगने के, चांजू, चिन्लोक, पुलवाल, सारे जगह से यहाँ पे लोग आते हैं बिजट महाराज जी के साथ।
फिर वो ठुंड फिर भी आते हैं साथ में, फिर बंद करने के लिए छः महीने के लिए बंद हो जाएगा।
फिर यहाँ पे स्नान करके वापस चल के दूसरे दिन मंदिर बंद हो जाता है जी।
दूसरे दिन बन जाता है।
हाँ, ऐसे गवर्नमेंट एज ए रूल पे तीस नवंबर को जैसे व्यवस्था बंद करनी है, कमरे कंबल वगैरह जो
वो तो अलग सी बात है जी, वो तो
जी।
वो फिर बंद कर देते हैं हम तीस नवंबर तक।
अलग सी बात है।
हम यहाँ पे ऐसे नवंबर तक जैसे जो दिवाली होती है ना, हाँ, एकादशी में हम यहाँ पे जो देवउठन होता है और उस टाइम बंद हो जाएगा जी
ऐसे जो है अपनी बात प्रथा के अनुसार पौड़ जो है देवठन भी अच्छी में लग जाती है। वो हाथ ज़रूर लगाएँगे, वो जो बंद हो गए वो ज़रूर
जी जी।
मंदिर।
लगाएगा आप
जी।
तो इससे जब ये आपने कहा नवंबर में जो बंद हो जाता है, फिर ये कपाट कब खुलते हैं हम?
ये क्या बोलते बास जो बैशाख की अप्रैल में चौदह, जैसे चौदह की साजी की,
अप्रैल में अप्रैल में समझो पंद्रह चौदह पंद्रह साजी का सागी जो
हम्म
जैसे साजी
पड़ती है ना जागी
बेशक।
तेरह की पड़ी, चौदह की पड़ी, तो उस हिसाब से मंदिर खुलता है जी।
के अनुसार खुलता है।
इस इस दौरान जो बीच में जो समय निकलता है, जो भी मतलब पाँच छः महीने का, उसमें क्या व्यवस्था रहती है या कंप्लीटली?
व्यवस्था यहाँ पे जो जितने भी हम कर्मचारी है वो घर चले जाते हैं।
हम्म।
यहाँ पे सिर्फ अब जब से आश्रम में गुरुजी आए तब से यहाँ वो रहते हैं और बाकी अपनी तपस्या के लिए रहते हैं वो।
हाँ तपस्या के लिए अपनी तपस्या के लिए रहते हो पूजा का तो कोई वो नहीं है।
ऐसे वो मंदिर जो पूजा है वो बिल्कुल बंद हो जाती है, बिल्कुल बंद हो जाती है जी।
अच्छा, मंदिर की पूजा बंद हो जाती है, बिल्कुल बंद हो जाती है।
सर्दियों में बिल्कुल जो नियम है कल का बात हुआ जी।
हाँ, बिल्कुल बंद हो जाती है। ये ये सात महीने जो पाँच महीने ना वो शिरगुल महाराज ने अपनी भक्ति के लिए रखे हुए हैं।
जब महाराज ने उनको यहाँ लगाया तो उन्होंने बोला भाई छः
हाँ, व्यवस्था की बात करूँ, आपने बताया कि जो यहाँ पे पुजारी हैं, कितने लोग आप पुजारी हैं, शिफ्ट वाइज पूजा होती है कि मतलब या आप ही परमानेंट है या कौन कौन है?
जी। हाँ जी। नहीं जी, हम ये छह पुजारी है यहाँ पे, तीन सेवादार है और जितने हम यहाँ पुजारी है छः, वो हम छः सात महीने यहाँ सुबह और शाम पूजा करते हैं और यहाँ पहाड़ी पूजा ही होती है।
पहाड़ी पूजा, पहाड़ी पूजा का मतलब थोड़ा
जी। जैसे अपनी भाषा में जैसे बोलते हैं
हम्म
शिरगुल का मार का इतिहास वगैरह जो
ना, जो इतिहास जो शिरगुल के बारे में जो बताते हैं वो पूजा में भी बताते हैं।
इस जगह जुड़ा इतिहास।
जैसे घर में भी आपके जैसे जौसार में भी पूजा करते होंगे, वैसे ही हमारे जो
हम्म हाँ बिल्कुल।
पहाड़ी पूजा जो करते हैं ना जी
पहाड़ी पूजा होती है ये।
हाँ, मैंने देवथल में देखा है कि मतलब वो जो है उनकी लोकल लैंग्वेज में ही चलता है वो एक।
जी, लोकल लैंग्वेज
हाँ बस बस।
हाँ, वो
में ही यहाँ पे पूजा।
हाँ यहाँ पे सही
गा के ही होती है, वो बड़ा अच्छा लगता है मतलब
जी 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 जी
हाँ जी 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 जी।
उस तरीके से, उसी तरीके से यहाँ पे भी होता होगा कहीं ना कहीं पे।
जी जी
और और व्यवस्था की बात करूँगा, मतलब जो पुरानी जो व्यवस्था थी, जैसे शुणकुट जो पंडितों ने यहाँ पे जो व्यवस्था करी थी, और वर्तमान में जो है जो अभी गवर्नमेंट ने कुछ जो यहाँ पे समितियाँ समिति बनाई है, तो वो कब बनी थी समिति और उससे पहले?
जी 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 जी।
जी।
जैसे मंदिर कमेटी यहाँ तीस से पैंतीस से चालीस वर्ष हो रहे हैं।
हम्म,
यहाँ पे जो भी मंदिर कमेटी, जैसे पहले तो यहाँ पे जब लोग आते थे तो यहाँ एक जो ये पत्थर ये सामने आपको दिखाया जाएगा, ये सामने जो पत्थर है इसके नीचे लोग रहते थे, आते थे तो अपना भोजन वगैरह घर से लेके आते थे और फिर यहाँ रहते थे।
जी जी। हाँ जी बिल्कुल, ये पत्थर दिखाया जा रहा है। हम्म
रात को यहाँ पे एक जो प्यासली है वो पूछते हैं।
हम्म
यहाँ सबसे मेन चीज़ जागरण होता है,
जागरण होता था एक बार ज़रूर।
हम्म।
उसमें तीन न्यूज़ बनाए जाते हैं, तीन रोटियाँ बनाई जाती है और घी लगता है उसमें और कुछ थोड़ा घी लगता है और उसको बनाते हैं और रात को उसको उसकी पूजा करते हैं। चार पैर की पूजा होती है जी।
अच्छा अच्छा।
जी, ये रात की ये जागरण होता था। फिर यहाँ से लोग सुबह वापस जाते थे। यहाँ पहले कोई व्यवस्था नहीं थी।
हाँ।
फिर यहाँ पे जब व्यवस्था बनी तो मंदिर कमेटी बनी। फिर यहाँ पे मंदिर कमेटी से जितने भी जैसे पुजारी थे, हाँ, इससे पहले स्वर्गीय श्री जीतराम पुजारी जी यहाँ पे पुजारी रहे हैं।
जी।
उन्होंने बत्तीस साल यहाँ पे सेवा का ये दिया है।
हम्म।
उनसे पहले एक बुजुर्ग जी और थे, वो भी हमारी बरादरी के थे।
जी जी।
थे हमारी खान परिवार से खानदानी चली रही है
उन्होंने वो हमारी खानदानी शुणकटा,
जी जी।
जब।
हाँ, वो उन्होंने यहाँ पे पूजा की है। फिर जो भी जितनी भी यहाँ पे व्यवस्था बनी है, जितनी भी यहाँ पे व्यवस्था बनी है, अब मंदिर कमेटी जैसे सराय हैं और यहाँ पे जो भी है, अब इसके बाद
हम्म। हम्म।
कंबल है खाने पीने को है।
फिर दो हज़ार शायद दो हज़ार एक में बनी या दो हज़ार तीन में बनी, यहाँ पे सेवा समिति
हाँ एक समिति बनी
सेवा समिति।
ये यहाँ संस्था बनी और फिर इसमें मेंबर जुड़े हुए, जैसे आपके सिरमौर से है, हमारी चौपाल से है, हमल परगना से है, चेता परगना से है और जैसे पौंटा से, अब तो बाहर से भी बहुत काफ़ी लोग
फिर इसमें मेंबर जुड़े बहुत सारे। और पोटा से भी देख लो आप। सोलन से।
बाहर से बाहर है।
जुड़ रहे हैं और ये, ये इनका यहाँ पे भंड
नहीं, जब से जो है इसमें आ, मैंने सुना कि एसडीएम जो है वो अध्यक्ष है यहाँ पे, जो जब हाँ जब से जो है ये चेयरमैन व्यवस्था यहाँ पे हुई है, क्या बदलाव देखने को मिला है कि यहाँ की व्यवस्था में?
जी, ये चेयरमैन जी है। यहाँ पे चलो जी, जैसे लोगों को व्यवस्था अब रहन सहन की अच्छी व्यवस्था हो गई है।
रहन सहन का तो ठीक बदलाव है पर जो तो है ना आपका जैसा प्रदूषण वगैरह वो तो फैलता ही रहा ज़्यादा से ज़्यादा।
जो तो ये जो पुरानी जो चीज़ है उस पे थोड़ा लोग अब गंदगी फैलाना शुरू कर दिया, बाहर से लोग शुरू हो गए आने, अब पर्यटक स्थल बन गया है ये।
बालक राम जी आपके पास आऊँगा थोड़ा मैं। यहाँ पे जो व्यवस्था थी, जो पूजा पाठ की व्यवस्था थी, जब से जो है समिति बनी है और उससे पहले की, जब आपके ज़माने की मैं बात करूँ, क्योंकि अभी तो आपकी उम्र मुझे लगता है सत्तर के पैंसठ सत्तर के आसपास होगी या ज़्यादा भी ना हो, तो जो उस टाइम पूजा व्यवस्था थी तो उस टाइम पुजारी का क्या अंश था उसमें, क्या वो था, लेकिन अब जो है जब से ये समिति बनी है अब क्या है, थोड़ा वो बताइए, अब पुजारी को क्या मिलता है?
जी जी। तो जब मंदिर कमेटी बनी ना जी उससे पहले तो ऐसा था कि जो आपको बताया मैंने कि भाई जो आता था चढ़ावा है लेना देना है जो भी कुछ था <coughs> सब जो है <coughs> पुजारी का था वो जी।
हम्म। हम्म। जी।
<coughs> आज की डेट में ऐसा है जब से मंदिर कमेटी बनी तब से हमें तनख्वाहें दी जाती है ना मात्र फिर सिर्फ भी।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो हम जो है क्या नाम कहते हैं दस या पाँच हज़ार इस तरह के दिए जाते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने बोला भाई हम तो तनख्वाहें देंगे आपको और उसके बाद हम तनख्वाही पर चलाते हैं।
हम्म।
दान दक्षिणा आप जैसे सज्जनों ने दी तो अलग सी बात है वरना चढ़ावा सारा बक्से में डाल करके और एस डी एम के हवाला करते हैं जी।
जी जी। हाँ। बक्से में डालते हैं। तो इसमें सारे पुजारियों की एक जैसी तनख्वाह है, जो कार्यकारिंदे और लोग हैं या कुछ अलग है, कैसे है जैसे बताएं?
नहीं नहीं थोड़ा भिन्न है जी दो चार सौ की फ़र्क है ऐसा है दो हाँ दो चार सौ की फ़र्क है हाँ।
दो चार सौ के फर्क है। और जो ठुंडू हैं, जो इसके और कारिंदे, उनका कुछ, उनका कुछ नहीं है।
वो तो कुछ नहीं है वो तो अब इस टाइम कुछ नहीं कमेटी के आगे तो कुछ नहीं है।
जैसा देवता के साथ जो है बाजगी वगैरह होते हैं, कुछ ऐसा भी है?
हम्म वो तो ऐसा नहीं जी <clears throat> यहाँ जो है बाजक तो होते नहीं यहाँ तो ना बाजक होते ना थे <clears throat> बजा नहीं थे महाराज के पास बजाते हैं नीचे।
जी। यहाँ नमत लगती है? अच्छा अच्छा अच्छा।
तो जो जुड़े हुए थे पहले से जैसे टुंडू बताया आपने वो मतलब अपनी कल्चर के हिसाब से जुड़े हुए वरना कमेटी से उनका कोई संपर्क नहीं है।
हम्म। हम्म। ऐसा कोई संबंध नहीं है।
हाँ जी ऐसा
एक चीज़ और बताऊंगा, आपने काफ़ी कुछ चीज़ें बताई है यहाँ पर जो है काफ़ी इतने ऊंचे जगह पर बहुत बड़े बड़े पत्थर है, मतलब मैं देख पा रहा हूँ कि बहुत बड़ी बड़ी चट्टानें हैं, इसका कुछ इतिहास है या मतलब ये ऐसे ही उभर के आ रखी है?
जी जी। Thank you. नहीं इतिहास है हमारा।
जी कैसे?
युग के साथ कहते थे जैसे कि ये सामने पत, अभी भी पत्थर दिख रही है चट्टाने।
हम्म। हम्म जी।
एक सामने पर एक बड़ा सी पत्थर शिला है, वो चूरू महाराज के घोड़ी कहते थे उसका अपनी भाषा पे।
हम्म। अच्छा।
काला बाग पे एक सामने है एंड में पीछे को ना, तो इतिहास के बारे में कहते थे कि भाई पवन घोड़ी थी किसकी, महाराज की।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
जब पानी लाया था मानसरोवर का, उस पर सवार होके मानसरोवर गए थे वो।
हम्म। अच्छा।
और जी ये भी देखो सामने आज चौराड़ के बारे में बता रहे हैं ना इसको, तो ये गरुड़ के वाहन है जी।
हम्म। अच्छा अच्छा।
ऐसे ऐसे वाहन बहुत सारे हैं जो देखने लायक है।
अच्छा आपसे जो ऊपर जो मंदिर है जो यहाँ से काफ़ी
वो चोटी
जी।
चोटी पर है उसके बारे में थोड़ा बताएँगे
चोटी पर
जी हाँ, क्या वो यहाँ जो चोटी जो स्थान है वो जैसे पांडव जब वनवास में गए थे तो वहाँ से जब वो उन्होंने जब वो जुआ वगैरह खेला हुआ था पांडवों ने
आप? हम्म।
हार गए
तो वो हार गए थे। फिर उसके बाद वो धरती पे छुप गए थे।
बरबर पे थे चाले हुए थे
उसके बाद वो वहाँ से जब आए थे वो तो पाताल लोक से वो इस चोटी पे आए थे और यहाँ से वो कुरुक्षेत्र गए थे। फिर कुरुक्षेत्र में उन्होंने हाँ युद्ध जो हुआ था वहाँ पे फिर बब्रुवाहन का सिर काटा गया था।
अच्छा।
फिर बब्रुवाहन को पूछा गया था कि आपकी अंतिम इच्छा क्या है। फिर उन्होंने बताया था कि मेरी अंतिम इच्छा है कि मैंने चूड़धार की चोटी से कुरुक्षेत्र का पूरा युद्ध देखना है।
किसी भी चोटी से तो यहाँ से कुरुक्षेत्र सामने दिखता है जी।
हाँ, फिर जब युद्ध खत्म हुआ सब कुछ वहाँ पे जो जैसे युद्ध होना था उसके जो फिर वहाँ उनका सिर यहाँ ला गया और यहाँ से देखा उन्होंने पूरा युद्ध देखा।
उनका सिर रख दिया डंडे में जी।
फिर जब लास्ट में एंड में उनको पूछा गया, श्री कृष्ण भगवान जी ने पूछा कि ये आपने क्या देखा है कुरुक्षेत्र में? उन्होंने बताया कि कुरुक्षेत्र मैंने बाकी तो कुछ नहीं देखा, श्री कृष्ण का चक्र देखा और क्या बोलते काली माता के खप्पर देखा जी।
अच्छा।
तब से काली माता भी सत्तर
और फिर सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो ऊपर जो चोटियों में वो काल कालियों का वाहन चलता है।
कालियों का वाहन चलता है स्पेशली मतलब वहाँ पे जो है कालियों का काली माता का वास है शिव की
जी। हाँ जी। जी, ऐसे तो शिव की मूर्ति है
बना
मूर्ति है।
वहाँ पे, मूर्ति है वहाँ लिंग भी बना हुआ है।
रखी अब तो ना, वरना जमाने के हिसाब में
और जैसे वहाँ पे वो है वो तो क्या बोलते हैं उसमें जितना भी हाँ कालियों का वास है वहाँ।
कालियों का वास वो मूर्ति की बात करूँ मैं वो कैसे क्या बनाई गई है वो अभी
ये वो मूर्ति बनाई गई थी जी जी।
दो हजार दो में बनाई, पता नहीं
बनी 2002 में।
हाँ वो बहुत पुरानी है वो तो फिर
तो लोकल आदमी जो आप जैसे श्रद्धालु ने
अच्छा जी जी।
बनाई, फिर वहाँ पे बहुत अच्छा स्थान बनाया है।
तो वो बना
अच्छा अच्छा।
जी।
एक चीज़ और पूछना चाहूँगा मैं आपसे काफ़ी टॉप पर है जहाँ मैं देख रहा था अगर इसकी हाइट की बात करूँ तो तकरीबन पैंतीस सौ मीटर के आसपास है।
जी। अच्छा जी। जी, मंदिर की ग्यारह हजार नौ सौ छियासठ फीट हाँ समुंदर से, और जो ऊपर की है वो समथिंग तेरह हजार है।
फीट में हाँ फीट में वहाँ बिल्कुल। तेरह हज़ार।
जी।
इतनी ऊँचे हाइट पर जो मंदिर बना है वो काफ़ी भव्य बहुत सुंदर है मतलब दिखता है नज़ारा दिखता है यहाँ पे। देवस्थल है देवस्थल की मैं बात आऊँगा जो मैं आपसे बात भी कर रहा था।
जी। जी जी।
देवस्थल अब जो पर्यटक स्थल में तब्दील हो गए हैं कितना दुखद और कितना सुखद है।
जी। हाँ, दुख तो होता ही है। अब प्राचीन चीज़ तो प्राचीन ही होती है।
दिन रात का फर्क है जनाब तो।
अब फिर जैसे जैसे व्यवस्था बनी वैसे वैसे पर्यटक स्थल शुरू हो जाएगा और कुछ टाइम बाद तो अच्छा पर्यटक स्थल हो जाएगा यहाँ पे। जैसे यहाँ पे जितनी भी आपको जो पुरानी यहाँ पे जैसे काला बाग है, जैसे अच्छी अच्छी जगह है यहाँ पे, जैसे चूड़धार में भी, और यहाँ पे अब काम जैसे चला हुआ है, फिर अब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो बनेगा।
हम्म।
हाँ, कुछ समय बाद हो सके कि
नहीं, पर्यटक आने से ठीक है, अच्छी बात है, जो है श्रद्धालु बढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं जो है आदमी की श्रद्धा है भगवान के प्रति जागी है और आज के समय, लेकिन पर्यटक आने से कहीं ना कहीं जो है एक गलत चीज़ों का मुझे लगता है प्रदूषण पे या उस पे कुछ बात आपको ऐसा लगा कहीं पे?
जी। जी जी। जी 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 ये आपको जैसे अब बाहर से लोग आएंगे तो प्रदूषण तो होगा ही।
प्रदूषण का तो है ही, फैलता रहेगा, ऊपर को बढ़ेगा नीचे नहीं घटेगा।
वो तो जैसे हम लोग आते थे, हम लोग आते थे, जैसे जैसे आप लोग आए, आप श्रद्धा से आए, आप श्रद्धा से आए, आप यहाँ पे पूजा अपने जैसे जो आपका पुराना कोई भी घर में जैसे आखर रखा हो या कुछ भी आपका यहाँ पे पुराने समय से आना है। अब तो लोग देखो जैसे बाहर से, जैसे चंडीगढ़ से चले हुए, हरियाणा से चले हुए, कुरुक्षेत्र से चले हुए, कि यूपी उत्तराखंड से चले हुए।
पिकनिक समझो आप इसका
अब एक
बालक राम जी, पहले कहाँ से, मतलब जो पहले जो मतलब श्रद्धालु आते थे वो कौन लोग थे, मतलब सीमित लोग?
तीन चार परगने की थे, मतलब मान के चलो आपका ऐसे कहते थे चौदह परगने, चौदह परगने में आता है जौनसार भी आता है आपका, सिरमौर भी आता है, दो चार परगने सिरमौर के भी बनते हैं।
तीन चार परगने। अच्छा। जी। जी। हम्म।
हमारा जो हम्बल कहा हमने वो भी है, आगे एक चनो लोग चांजू कहते हैं, इस तरह के परगने पुल पुल बहाल है, तो इस तरह के परगने जुड़ते थे राजगढ़ से पीछे समझो आप।
हम्म। जी। जी जी। जी।
हाँ, तो चौदह परगने के लोग यहाँ आते थे, इतिहास उनका ही था, वो अपना पूजा के लिए आते थे।
हम्म। उनका ही था ये। लेकिन अब जब से जो है पर्यटक स्थल के उसमें हो गया है तब से जो है, क्योंकि मैं जब रास्ते में आ रहा था तो काफ़ी जो है काफ़ी प्लास्टिक की बोतलें और कूड़ा, तो यहाँ पर क्या व्यवस्था है इस कूड़ा निस्तारण की अगर जो है आ, आ, मैं बात करूँ तो?
अब तो अब तो सब मान के चलो अब तो जी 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 हाँ जी जी अब तो बहुत सारे महाराज बाहर से जो आ रहे हैं ना, उस टाइम तो ऐसे थी
जी, जैसे यहाँ पे अब काफ़ी कूड़ादान वगैरह भी हो गए हैं, जैसे यहाँ पे अब टॉयलेट की व्यवस्था भी हो गई है। अब चलो मंदिर परिसर में उतना अभी कूड़ा कटकर नहीं है, आपने देखा होगा। और जैसे रास्ते में है, इसमें भी हम जो हमारे यहाँ सेवादार हैं, हम महीने में एक बारी उनको भेजते हैं और उसको उठवाते हैं और जलवा लेते हैं। जी जी।
अच्छा। और बाहर की जो व्यवस्था, अगर मैं काली बाग की बात करूं या और पीछे की बात करूं, उसकी जिम्मेवारी, उसकी व्यवस्था कुछ कुछ है कुछ?
अच्छी हाँ जी है, उसकी व्यवस्था भी है। उसको जैसे जैसे एसडीएम साहब आते हैं या हमारे कोई भी स्टाफ तहसीलदार आ गया या कोई भी हमारे किसी भी जैसे चौपाल से आ गया, कुपुई से आ गया, पुलिस आ गई, तो उस व्यवस्था को पुलिस यहाँ देखती है।
एस द्वारा चला हुआ तो अब बोलते हैं बैंगलों में कहीं
और मंदिर का जो परिसर में तो ऐसे ही पुलिस देखती है।
हाँ, रहती है।
जी।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, आपने समय दिया आ, सतपाल जी और बालक राम जी आ, आपका।
जी। हाँ जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
और मैं आपसे एक संदेश जानना चाहूँगा कि जो मतलब कहीं ना कहीं पर्यटक आ रहे हैं या जो है श्रद्धालु आ रहे हैं, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
जी। जी। हाँ, हम ये समझते हैं कि जितने भी यहाँ लोग आए श्रद्धा से आए और अच्छे इससे आए,
हम्म।
भाव से आए अच्छा अपना प्रदर्शन नहीं फैलाए जिस तरह की वो नहीं करे।
भाव से आए, अच्छा अपना प्रदर्शन करे, अच्छा यहाँ पे कीर्तन करे और कोई ऐसी ऐसे शरारती तत्व ना करे, यहाँ
अपना आना तो चलो अब जब बन गया पर्यटक तो आए।
हम्म।
पे जो छेड़छाड़ है वो ना करे और गंदगी ना फैलाए। हम पर्यटक को भी बताएंगे और अपने जो पहाड़ी लोग आते हैं, हमारे जो गांव के लोग आते हैं, सबसे निवेदन है कि यहाँ सफाई का विशेष ध्यान रखें।
जी बिल्कुल।
जी।
तो धन्यवाद। आप थे सीधे चूड़धार से सतपाल जी और बालक राम जी।
हाँ,
बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।
धन्यवाद जी आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।